नमस्कार दोस्तों कैंसे हैं आप सभी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कैंसे सजाएं करवा चोथ की थाली करवा चोथ की थाली सजाने की संपूर और सरल बीदी जानिए दोसो करवा चोथ हिंदू का एक प्रमुक्तियों हार है जो साधी सुधा महिलाय मनाती हैं यह भारत के पंजाब, उत्तर प्रदेश, मद्य प्रदेश और राजिस्थान का पर्व है ग्रामी डिस्त्रियों से लेकर आधनिक महिलाओं तक सभी नारियां करवा चोथ का ब्रत ब प्रापती के लिए इस दिन भालचंद्र गडएजी की पूजा अरचना की जाती है दोस्तों करवा चोथ में सुन्दर थाली का बहुत बड़ा महत्व होता है हर हाथ में सुन्दर सी सज़़ी ठाली और उसमें रखा पूजा का सामान बहुत ही महत्पुन स्थान रगता है इसी अफसर को देखते हुए आज आम आपको करवाचोत की थाली को सजाना सिखाएंगे जिससे आप अपने पती का दिल जीश सकें। दोसर एक इश्टील या ब्रास की थाली लीजिए। यदि आप उसे कलर कर सकती हैं तो थाली को पेसर टल, कलर या फिर लाल रंग के पेपर को चिपका दे। इसे आध्याद्वी रूप देने के लिए इसमें स्वास्तिक बना दे। दोसर थाली को किनारे की और रंग भी रंगे नेट के कपड़े से सजाएं। कपड़े पर कुछ इश्टोन एवं चमकते हुए सितारे भी लगा सकती हैं। और फिर उसे थाली के किनारे चिपका सकती हैं। दोसर थाली में कुमकुम और चावल को अलग-अलग कटोरी में रखें। थाली में दिया, अगर्वत्ती, मिठाई और पानी भी रखें। करवा जो कि मिठी का मठका होता है, उसमें और ते पानी भर के चांद की पूजा करती है, तो ऐसे में आप उस पर पैंट से सुन्दर डिजाइन बना सकते हैं। लाल रंग का विशेश रूप से इस्तमाल करें तो अच्छा रहेगा। दोस्तों चांद को देखने के लिए चलने का प्रियोग होता है, यदि आपको इससे पहले इस्तमाल करना है तो इसे थाली की ऑपर ही रखें। थाली को कवर करने के लिए आपको एक कपड़े के टुकड़े की आवशक्ता होगी, कपड़े के लिए आप लाल रंग की चुनरी, प्रिंट या फिक कोटरं का कपड़ा इस्तमाल कर सकते हैं, तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कैसे सजा करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले, धन्यवाद दोस्तों